दिर इस्टुएंट्स बहुत-बहुत स्वागत था आप सभी का बच्चों ये क्लास 6 का एंसे अटिका में था है चैप्टर 6 एक्ससाइज 6.1 तो चैप्टर 5 खत्म हो चुका है चैप्टर 6 में भी ये एक्ससाइज का मैं आप लोगों को क्वेशन नंबर 4 तक सॉल्ब करके दे चुका हूं क्वेशन नंबर 4 तो क्वेशन नंबर 5 यहां पे नहीं है पीछे में है तो आज हम लोग क्वेशन नंबर 5 से आगे सॉल्ब करेंगे तो इसको यहां पे यह है क्वेशन नंबर 5 following is the list of temperatures of 5 places in India on a particular day of the year एक साल के एक किसी खास दिन में इंडिया के कुछ शहर का नाम दिया हूँ है और इसका temperature जो है इस परकार से दिया हूँ है जैसे कि सिया चिन दिया हूँ है 10 degree Celsius below 0 degree Celsius और सिमला दिया हूँ है एहमदाबाद, देली और सिरिनगर दिया हूँ है तो 5 जग temperatures of these places in the form of integers in the blank column तो blank column यहां पर दिया हूँ है खाली जगह यहां पर दिया हूँ है और जिस परकार से यहां पर लिखा गया है तो उसको simply integers में नंबर लिखके दिखाना है कि वह किस तरह से उसका temperature होगा यह नंबर में अगर यहां पर फिल कर देते हैं तो उसका answer यह हो Celsius, plot the name of the city against its temperature तो यहां पर नंबर लाइन दिया हूँ है और इसमें जहां पर उसका temperature आएगा जगह का उसको उस जगह पर प्लेस करना है मतलब लिखना है तो सबसे पहले हम लोग यह नंबर वाला जो क्वेश्चन है उसको solve कर लेते हैं यहां पर 10 डिगरी बिलो बिलो बिलो बोल रहा है 0 डिगरी से 2 डिगरी नीचे तो यहां पर माइनस 2 डिगरी Celsius यह हो गया उसके बाद 30 डिगरी Celsius अबब 0 डिगरी Celsius अबब मतलब उपर तो यहां प्लस हो जाएगा प्लस 30 डिगरी Celsius और यहां पर यहां पर बोल रहा है मतलब यहां प्लस 20 डिगरी Celsius और यहा यहां पर माइनस फाइब दिए से से सो जाएगा यह हो गया यह हो गया आपका यह नंबर का आंसर हो गया अब क्वेशन नंबर बी में क्या कह रहा है following is the number line representing the temperature in degree Celsius plot the name of the city against its temperature तो यहां पर जो जगह का नाम दिया हुआ है इसको प्लोट करना यहां पर मतलब उसको temperature के नुशार इसको यहां पे दिखाना है कि वह किस जगवड़ में दिया हुआ है c-10 degree Celsius तो यहां पर है minus 10 degree है तो यहां पे arrow दे देते हैं और इसको लिखते हैं तो यहां पर हो जाएगा सिया चीन यह हो गया, उसके बाद सिमला दिया हुआ है, माइनस टू डिगरी सेल्सियस, तो माइनस टू डिगरी कहां पर हो जागा, यहां, यहां, वन, टू, जीरो यहां शुरू हुआ है, तो माइनस टू डिगरी सेल्सियस, यहां हो जागा, यहां दिखा देते हैं, यहां हो जागा स सिम्ला और उसके बाद जो है दिया हुआ एहमदाबाद तो यहां प्लस 30 डिग्री सेल्सियस है तो प्लस 30 डिग्री सेल्सियस यहां प्यारा है तो यह एहमदाबाद यहां लिख देते हैं एहमदाबाद उसके बाद प्लस 20 डिग्री सेल्सियस डेल ही आ रहा है तो यहां 20 डि यहाँ पे हो जाएगा सब्सक्राइब यहां लिख लेते हैं डलरी यह हो गया और लास्ट में दिया हुआ है स्री नगर सिरी नगर प्रलिटे से घलसेश चल्सियम स्पायद का यहां कि आपका यहां पर सकते यहां कि यहां पर लिखा देते हैं और यहां पर लिख вдT मौनलत . सिरी का नगर यह हो गया को से सबसे ठंदा माइनिस जो ता है रहा है थंडा होता है सबसे माइनस जादा माइनस कितना होगा तो यहां पर सबसे थंडा हो गया माइनस 10 degree Celsius कॉन सा जगा है यह सियाचीन तो इसका answer हो जाएगा सियाचीन यहांपे लिख लेते हैं सियाचीन यह इसका answer हो गया उसके बाद d number में कह रहा है d number d number में write the names of the places where temperatures और अबब 10 degree Celsius मतलब 10 degree Celsius से जिसका temperature ज्यादा है तो ज्यादा में यहाँ पे ये दोनों प्लस में है तो ये दोनों ही उससे ज्यादा है तो एहमदाबाद और देली ये दोनों ही हो जाएगा तो इसका answer हम दे देते हैं एहमदाबाद ये हो गया एंड डेली ये कंप्लेट हो गया नेक्स्ट क्वेस्टन है क्वेस्टन नमबर 6 इन इच अब दे फॉल्विंग पियर्स विच नमबर इस तो दर राइट ऑफ द अदर ओन दे नमबर लाइन तो यहां पे पेर दिया हुआ है मतलब दो नमबर यहां दिया हुआ है और इसमें से एक नमबर कौन सा राइट साइड में होगा यह पूछ रहा है तो यहां तो हम ऐसे पता कर सकते हैं और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो फिर आप नमबर लाइन पे इसको बैठा लिजिए फिर आपको पता चल जाए कि कौन सा नमबर जो है वो राइट साइड में हैं तो यहां पिया पर मैं आपको बना कर दिखाले लेता है की इस परेब टू एंड नाइन यह दिया हुआ है तो यहां पर अपने ले ले लिए इस तरह से यहां जीरो रखते हैं 123456789 10 जाएगा यहां पर 123456789 10 यह हो गया अब यहां पर यह टू है और यह 9 है तो राइट साइड कौन है अब अपने हाथ में राइट साइड देखेंगे तो राइट क्या यह है 9 तो इसका अंसर क्या हो जाएगा 9 यह है अंसर इस तरह से बी नमर में क्या दिया हुआ है मायनस 3-8 तो यहां पर लिख लेते हैं माइनस 3 तो यहां एक नमर लाइन लेते हैं तो यहां पर मायनस जाद़ दिखाना है यहां जीरो रखते हैं यहां पर इधर 1 1 2 3 4 5 6 7 8 इतना रखते हैं यह मैनस 8 है मैनस 7 मैनस 6 मैनस 5 मैनस 4 मैनस 3 मैनस 2 मैनस 1 तो मैनस 3 यह है और मैनस 8 यह है इसका रंसर हो जागा मैनस 3 मैनस 3 मैनस 3 यह हो गया इस तरह से मैं पता चल रहा है कि जो नंबर बढ़ा होगा वही gotta right-side में होगा तो इस तरह से इसका आंसर भी दे सकते हैं जो नंबर बड़ा हुआ ही राइट साइड में तो इसको अब हम हटा देते हैं और अगर आपको दिक्कत होगा तब इस तरह से करके बना सकते हैं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा तो यहां पे इसका मतलब प्रचल गया हम लोगों को जो बड़ा है वह राइट साइड में है तो यहां पे यह तो निकल गया अब यहां पे बड़ा कौन है बड़ा है जीरो तो इसका अंसर क्या हो जागा जीरो यह राइट साइड में है जीरो और यहां पे यहां तो प्रचल हो गया और यहां पर माइनस संटेड और वन तो माइनस ओला तो छोटा होता है इसलिए वन राइट साइड में होगा इसका मतलब इसका अंसर वन होगा यह हो गया question number seven यहां पर क्या कह रहा है write all the integers between the given pair यहां पर दिया हुआ है तो इसके बीच में जो भी नंबर है उसको लिखने के लिए कर रहा है write them in the increasing order increasing order का मतलब होता है ascending order मतलब छोटा से बड़ा increasing या ascending सेम होता है तो इसको हम लोग solve करते हैं यहां पर लेते हैं question number seven यह number में क्या दिया हुआ है zero and minus seven तो इसके और इसके बीच में कुण-कुण से number हो जाएगा तो इसके बीच में हो जाएगा zero के बाद लेते हैं one zero के बाद मतलब इस साट लेना माइनस की और लेना होगा तो हम जाएंगे माइनस seven की और तो माइनस one हो गया माइनस two माइनस three माइनस four माइनस five माइनस six यहीं तक हम लेंगे क्योंकि अगर उसके आगे जाते हैं तो हमको यहां तक पहुंच जाएंगे तो इसके पीछे और इसके बीचे रखना है इन दोनों के बीच रखना है तो यह हो गया अब increasing order में है या नहीं मतलब छोटा से बड़ा तो छोटा माइनस में जो छोटा होता है वही सबसे बड़ा होता यह तो बड़ा से छोटा हो गया तो बड़ा से छोटा नहीं लिखना हमको छोटा से बड़ा लिखना है increasing तो इसको उलड़ देंगे तो यहां पर हम लिख लेते है increasing order by increasing order में कैसे हो जागा-6-5-4-3-2-1 यह बढ़ते करम में तो यह जो है इसका सर वह जाएगा इस तरह से नेक्स ले लिपते हैं बी नंबर में दिया हुआ है सेवन कब भी है यह बी नंबर में माइनस फॉर एंड फॉर तो इसके इसके बीच में तो कहां जाएंगे हम लोग माइनस फॉर से माइनस त्री माइनस टू माइनस वन और फिर जीरो वन टू त्री बस इतना ही जाना तो हम लोग को छोटा से बड़ा तो छोटा अल्रेडी यह छोटा से बड़ा है ही तो इंक्रीजिंग ओर्डर में यह सजा हुआ है तो यही इसका अंसर हो जागा इंक्रीजिंग ओर्डर में यह 3 सबसे छोटा यह होता है माइनस 2 माइनस 1 0 1 2 3 तो यह ही इसका अंसर हो जाएगा और C नमबर ले लेते हैं C C में दियावा है माइनस 8 एंड माइनस 15 यह है तो यहां पेस को माइनस की और ही चलना तो माइनस 9 लेते हैं माइनस 9 माइनस 10 माइनस 11 माइनस 12 माइनस 13 और माइनस 14 इतना तक जाना है अब यहां पे increasing order मतलब हमको छोटा से बड़ा जाना है मतलब कुल्टा करना होगा यह छोटा हो गया तो यहां पे increasing order लिख लेते हैं यहां कितना हो जाएगा माइनस 14 माइनस 13 माइनस 12 माइनस 11 माइनस 10 और माइनस 9 तो यह जो है इसका answer हो जाएगा question number D यहां पे ले लेते हैं यह है 7 नमर का D इसमें दिया हुआ है माइनस 30 और माइनस 23 तो इसके बीज का जो है integers लिखना है तो माइनस की और ही यह जा रहा है माइनस 30 तक जा रहा है तो माइनस 23 मतलब इसके आगे हमको लिखना है तो यहां पे हो जाएगा minus 24 minus 25 minus 26 minus 27 minus 28 और minus 29 यह हो गया अब इसको हमको increasing order में सजा लेना है मतलब छोटा से बड़ा तो छोटा तो ऐसे देखने में यह लग रहा है लेकिन माइनस में जो छोटा होता है वो बड़ा होता है तो यहां से हो जाएगा यह छोटा है तो इसको लिख लिख लेते हैं increasing तो इसको इधर से हम सजा देते हैं माइनस ट्वेंटी नाइन, माइनस ट्वेंटी एट, माइनस ट्वेंटी सेवन, माइनस ट्वेंटी सिक्स, माइनस ट्वेंटी फाइव, माइनस में हो जाएगा, और माइनस ट्वेंटी फोर, तो यही इसका आंसर हो जाएगा. कर दो कर दो